हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम चैप्टर थर्टीन समिति प्रश्नावली तेरह पॉइंट दो से क्वेश्चन नंबर टू सोल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर टू देखिए, नीचे दी गई प्रत्येक आकृति में त्रिभुज को एक वर्गांकित पेपर पर बनाइए। प्रत्येक में सममिति की रेखा या रेखाओं को यदि है तो उन्हें खींचिए और त्रिभुज के प्रकार को पहचानिए। तो देखिए, इस क्वेश्चन में हमें ये त्रिभुज की आकृतियाँ दी गई हैं। अब कहा गया है कि त्रिभुज के इन आकृतियों को सबसे पहले तो एक वर्गांकित पेपर पर बनाइए। वर्गांकित पेपर यानी ग्राफ पेपर पर बनाना है और उसके बाद अगर इनमें सममिति की रेखा खींची जा सकती है तो इन त्रिभुजों में हमें सममिति की रेखा खींचनी है और इन त्रिभुजों को हमें पहचानना भी है कि किस प्रकार की त्रिभुज बन रही है। तो सबसे पहले तो हम इन त्रिभुजों को वर्गांकित पेपर पर बनाएंगे। तो देखिए, ये एक वर्गांकित पेपर है। वर्गांकित पेपर कह लीजिए या ग्राफ पेपर कह लीजिए। तो देखिए, इस वर्गांकित पेपर पर मैंने इन त्रिभुजों को बना लिया है। अब देखिए, इन त्रिभुजों को मैंने बनाया कैसे है। तो देखिए, ए पार्ट में ये त्रिभुज बनी हुई है। सबसे पहले इस त्रिभुज को वर्गांकित पेपर पर कैसे बनाया ये देखिए। तो इस त्रिभुज की इस भुजा को देखिए, हम ये देखेंगे कि इस भुजा ने कितनी यूनिट ले रखी है, कह लीजिए इस भुजा ने कितनी इकाई ले रखी है। तो देखिए, यहाँ से यहाँ तक ये एक इकाई, फिर ये दो इकाई, ये तीन इकाई, चार इकाई, पाँच इकाई, छः इकाई, सात इकाई, आठ इकाई, या कह लीजिए आठ यूनिट। तो इस भुजा ने देखिए आठ यूनिट ले रखी हैं। तो हम वर्गांकित पेपर पर भी इस भुजा के लिए आठ यूनिट ले लेंगे। तो देखिए, वर्गांकित पेपर पर इस भुजा के लिए मैंने आठ यूनिट ले रखी है। देखिए, यहाँ से यहाँ तक ये एक यूनिट, दो यूनिट, तीन यूनिट, चार यूनिट, फिर पाँच यूनिट, छः यूनिट, सात यूनिट और आठ यूनिट। अब देखिए, ये त्रिभुज की ऊंचाई है। अब हम देखेंगे त्रिभुज की इस ऊंचाई ने कितनी यूनिट ले रखी है। सबसे पहले हम देखेंगे कि त्रिभुज की जो ये ऊंचाई है ये इस भुजा पर कितनी दूरी पर है। तो देखिए, यहाँ से यहाँ तक ये एक यूनिट, फिर दो यूनिट, फिर ये तीन यूनिट, चार यूनिट, चार यूनिट की दूरी पर ये ऊंचाई है। ठीक है, अब देखेंगे कि इस ऊंचाई ने कितनी यूनिट ले रखी है। तो देखिए, यहाँ से यहाँ तक ये एक यूनिट, फिर दो यूनिट, तीन यूनिट, चार यूनिट, पाँच यूनिट, पाँच यूनिट ले रखी है। तो अब देखिए, जो ऊंचाई है वो इस भुजा पर चार यूनिट की दूरी पर बनी हुई है। तो चार यूनिट की दूरी ले लीजिए पहले। देखिए, यहाँ से यहाँ तक एक यूनिट, फिर ये दो यूनिट, तीन यूनिट, ये चार यूनिट। तो चार यूनिट की दूरी पर है ऊंचाई, और ऊंचाई ने कितनी यूनिट ली है, पाँच यूनिट। तो देखिए, यहाँ से यहाँ तक ये एक यूनिट, ये दो यूनिट, तीन यूनिट, चार यूनिट, पाँच यूनिट। तो पाँच यूनिट पर यहाँ एक बिंदु लगा लीजिए, फिर इस बिंदु को इस बिंदु से मिला लीजिए तो ये भुजा बन जाएगी, और इस बिंदु को इस बिंदु से मिला लेंगे तो ये दूसरी वाली भुजा बन जाएगी। तो इस तरह से जो है हमने यहाँ पर ये त्रिभुज बनाई है। बाकी की त्रिभुजों को भी आपने इसी तरह से वर्गांकित पेपर पर बनाना है।
अब देखिए हमें इन त्रिभुजों को पहचानना है कि किस प्रकार की त्रिभुज बननी है और इनमें हमें समिति की रेखा खींचनी है। अगर इनमें समिति की रेखा खींची जा सकती है। सबसे पहले ए पार्ट देखिए, ये त्रिभुज दी गई है तो हम पहचानेंगे कि किस प्रकार की त्रिभुज बन रही है। तो देखिए कैसे पहचानेंगे, हम इस त्रिभुज की इन भुजाओं को मापेंगे। तो देखिए इसके लिए हम प्रकार का प्रयोग करेंगे। प्रकार का प्रयोग करते हैं त्रिभुज की इन भुजाओं को मापेंगे। सबसे पहले हम ये वाली भुजा मापेंगे कितनी है। तो देखिए इस तरह से हमने इस भुजा के माप की ये प्रकार खोल ली इतनी। तो देखिए ये भुजा इतनी है, ठीक है। अब देखेंगे कि क्या बाकी की ये दो भुजाएँ भी इस भुजा के बराबर हैं। तो कैसे करेंगे, देखिए प्रकार को कम या ज़्यादा किए बिना जितनी प्रकार हमने खोली है ना, इस भुजा को मापेंगे। तो देखिए भुजा बराबर नहीं आ रही है, ये भुजा देखिए इतनी है, पर जो ये वाली भुजा है ये देखिए इसके बराबर नहीं आ रही है, है ना। अब ये वाली भुजा देखिए, ये वाली भुजा देखिए, ये भुजा भी बराबर नहीं आ रही है। तो जो ये भुजा है इन दो भुजाओं के बराबर नहीं है। अब इन दो भुजाओं को देखेंगे कि क्या ये दो भुजाएँ बराबर आ रही है। तो सबसे पहले इस भुजा को माप लेते हैं। तो इस भुजा की जितनी हमने ये प्रकार खोली, तो देखिए इस भुजा को हमने माप लिया, ये इतनी है, ठीक है। अब इस भुजा को मापेंगे कि क्या ये भी इतनी है। तो देखिए हाँ, ये भुजा भी इतनी है। तो यहाँ पर देखिए ये दोनों भुजाएँ बराबर हैं, तो इस त्रिभुज की दो भुजाएँ बराबर हैं, तो ये एक समद्विबाहु त्रिभुज है। समद्विबाहु त्रिभुज वो होती है जिस त्रिभुज की कोई दो भुजाएँ बराबर हो, वो समद्विबाहु त्रिभुज कहलाती है। तो यहाँ पर देखिए इस त्रिभुज की ये दो भुजाएँ बराबर हैं, तो ये एक समद्विबाहु त्रिभुज है। तो यहाँ पर लिख लीजिए यह एक समद्विबाहु त्रिभुज है। अब हमें इसमें सममित रेखाएँ खींचनी है। तो देखिए क्योंकि एक समद्विबाहु त्रिभुज है तो इसमें सिर्फ एक ही सममित रेखा खींची जा सकती है। और वो कैसे में खींचेंगे हम, इस तरह से ठीक बीच में खींचेंगे। तो देखिए हमें ठीक बीच में सममित रेखा खींचनी है। तो देखिए हम इस भुजा का ठीक बीच का बिंदु ले लेंगे। कैसे लेंगे, देखिए इस भुजा ने आठ यूनिट ले रखी है, तो आठ यूनिट का आधा कितना हुआ, चार यूनिट। तो चार यूनिट पे जो है इस भुजा का बीच का बिंदु आ जाएगा। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक ये एक यूनिट, फिर ये दो यूनिट, तीन यूनिट, चार यूनिट यहाँ पर हो रही है, तो ये इस भुजा का बीच का बिंदु है। अब इस बिंदु को इस बिंदु से मिलाते हुए जो है सममित रेखा हम खींच देंगे। तो देखिए इस बिंदु को इस बिंदु से मिलाते हुए ठीक बीच में जो हम ये सममित रेखा खींच रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने ये एक सममित रेखा खींच दी है। ये रेखा इस आकृति को इन दो बराबर भागों में बांट रही है। अगर मैं इस भाग को इस तरह से उठाकर इस दूसरे भाग के ऊपर रखूँगी तो ये दोनों भाग एक दूसरे को पूरी पूरी तरह से ढक लेंगे। तो देखिए इसमें सिर्फ एक ही सममित रेखा खींची जा सकती है। ऐसे में हम ऐसे में सममित रेखा नहीं खींच सकते, क्योंकि अगर मैं ऐसे में सममित रेखा खींचूंगी तो देखिए तब इस आकृति के ये दो भाग होंगे और ये दोनों भाग जो है बराबर नहीं है। देखिए ऊपर वाले भाग में इस तरह से बन रहा है पर नीचे वाले भाग में ऐसा कुछ नहीं बन रहा है, ठीक है, तब ये दोनों भाग बराबर नहीं होंगे। तो इसमें सिर्फ ऐसे में ही एक सममित रेखा खींची जा सकती है। तो समद्विबाहु त्रिभुज में सिर्फ एक सममित रेखा खींची जा सकती है।
अब बी पार्ट देखिए, बी पार्ट में ये त्रिभुज बनी हुई है, ठीक है। इस त्रिभुज को भी मैंने यहाँ वर्गांकित पेपर पर बना लिया, जैसे कि ए पार्ट में दी गई त्रिभुज को बनाया ना वर्गांकित पेपर पर, ऐसी बी पार्ट में बनी त्रिभुज को भी हम ऐसे वर्गांकित पेपर पर बना लेंगे। अब सबसे पहले हम ये पहचानेंगे कि ये किस प्रकार की त्रिभुज बनी है। तो कैसे पहचानेंगे, इस त्रिभुज की इन तीनों भुजाओं को मापेंगे। सबसे पहले हम इस भुजा को मापेंगे और देखेंगे कि क्या ये भुजा इन दो भुजाओं के बराबर आ रही है। तो देखिए इस भुजा को माप लेते हैं, इस तरह से प्रकार से हमने मापा कि ये भुजा इतनी है, ठीक है। अब इस भुजा को मापेंगे तो देखिए ये भुजा इतनी नहीं आ रही है, यानी ये भुजा बराबर नहीं है इस भुजा के। अब इस भुजा को मापेंगे तो देखिए ये भी बराबर नहीं आ रही है, तो यानी जो ये वाली भुजा है वो इन दो भुजाओं के बराबर नहीं है। अब हम देखेंगे कि क्या ये दोनों भुजाएँ बराबर आ रही हैं। तो सबसे पहले इस भुजा को माप लीजिए। तो देखिए यहाँ पर प्रकार रखिए और इस भुजा के माप की हमने ये प्रकार खोल ली। तो देखिए ये भुजा इतनी है। अब देखेंगे क्या ये ये वाली भुजा भी इतनी ही आ रही है। तो देखिए हाँ ये भुजा भी इतनी आ रही है। तो यहाँ पर देखिए ये दो भुजाएँ बराबर हैं, तो इस त्रिभुज की ये दो भुजाएँ बराबर है, तो यानी ये एक समद्विबाहु त्रिभुज है। समद्विबाहु त्रिभुज में कोई दो भुजाएँ जो है बराबर होती है, तो ये एक समद्विबाहु त्रिभुज है। तो यहाँ पर लिख लीजिए कि यह एक समद्विबाहु त्रिभुज है। अब देखिए इसमें हमें सममित रेखाएँ खींचनी है। तो देखिए एक समद्विबाहु त्रिभुज है तो इसमें सिर्फ एक ही सममित रेखा खींची जा सकती है, वो भी ऐसे में। यहाँ पर हमने देखा था ना कि समद्विबाहु त्रिभुज में सिर्फ एक सममित रेखा खींची जा सकती है, तो इसमें भी सिर्फ एक सम सममित रेखा खींचेंगे, वो भी इस तरह से, ठीक है। अब देखिए ठीक बीच में हमें सममित रेखा खींचनी है, तो हम इस भुजा का ठीक बीच का बिंदु लेंगे। कैसे लेंगे, सबसे पहले देखेंगे कि इस भुजा ने कितनी यूनिट्स ले रखी हैं। तो देखिए कितनी यूनिट्स ले रखी हैं इस भुजा ने, यहाँ से यहाँ तक एक यूनिट, फिर ये दो यूनिट, तीन यूनिट, चार यूनिट, पाँच यूनिट, छः यूनिट ले रखी है। छः यूनिट का हाफ यानी आधा कितना हुआ, तीन यूनिट। तो तीन यूनिट में जो है इस भुजा का बीच का बिंदु आ जाएगा। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक एक यूनिट, फिर ये दो यूनिट और ये तीन यूनिट। तो यहाँ पर जो है इस भुजा का बीच का बिंदु है। अब इस बिंदु को हम इस बिंदु से मिलाती हुई एक सममित रेखा खींचेंगे। तो इस बिंदु को इस बिंदु से मिलाते हुए एक सममित रेखा हम खींच रहे हैं। तो देखिए ये एक सममित रेखा हमने इसमें खींच दी। ये रेखा इस आकृति को इन दो बराबर भागों में बांटी। अगर इस भाग को मैं इस तरह से उठाकर दूसरे भाग के ऊपर रखूंगी तो ये दोनों भाग एक दूसरे को पूरी पूरी तरह से ढक लें। तो देखिए इसमें सिर्फ ऐसे में ही हम एक सममित रेखा खींच सकते हैं, ऐसे में नहीं खींच सकते, क्योंकि तब इस आकृति के ये दो भाग होंगे और ये दोनों भाग बराबर नहीं है, क्योंकि ऊपर वाला भाग देखिए इस तरह से बन रहा है और नीचे ऐसा कुछ नहीं बन रहा है, ठीक है। तो इसमें हम सिर्फ ऐसे में ही एक सममित रेखा खींच सकते हैं।
अब सी पार्ट देखिए, सी पार्ट में ये त्रिभुज दी गई थी तो इसे भी हमने यहाँ वर्गांकित पेपर पर बना लिया, जैसे ए पार्ट में दी गई त्रिभुज को बनाया ना उसी तरह से बनाना है इसे भी। अब हमें पहचाननी है त्रिभुज किस प्रकार के। तो देखिए सबसे पहले तो ये एक समकोण त्रिभुज है। समकोण त्रिभुज क्या होती है, जिस त्रिभुज में एक कोण नब्बे डिग्री का हो वो समकोण त्रिभुज होती है। तो देखिए इस त्रिभुज में जो ये कोण है, ये कोण नब्बे डिग्री का बन रहा है, ठीक है। तो ये एक समकोण त्रिभुज है। अब देखिए समकोण त्रिभुज है तो नब्बे डिग्री के सामने वाली जो भुजा होती है वो क्या होती है, वो कर्ण होती है, और कर्ण जो है बाकी की दो भुजाओं से बड़ा होता है, तो यानी ये भुजा बड़ी है। तो अब इन दो भुजाओं को माप लेंगे कि क्या ये दो भुजाएँ बराबर हैं, क्योंकि ये वाली भुजा तो बड़ी है इन दोनों से, ठीक है। तो अब ये दो भुजाएँ मापेंगे कि क्या ये दो भुजाएँ बराबर हैं, तो प्रकार के सहायता से हम माप लेंगे। सबसे पहले इस भुजा को माप लेते हैं, तो इस भुजा जितनी हम ये प्रकार खोल लेंगे तो देखिए ये भुजा हमने मापी, ये भुजा इतनी है, ठीक है। अब इस भुजा को मापेंगे कि क्या ये भुजा भी उतनी ही आ रही है, तो देखिए प्रकार को कम या ज़्यादा किए बिना ही मापना है। तो देखिए हाँ ये भुजा भी इतनी आ रही है, तो यहाँ पर देखिए ये दोनों भुजाएँ बराबर हैं। तो जिस त्रिभुज की दो भुजाएँ बराबर हो वो एक समद्विबाहु त्रिभुज होती है। तो देखिए ये एक समद्विबाहु त्रिभुज भी है, तो यानी ये किस प्रकार की त्रिभुज है, ये एक समद्विबाहु समकोण त्रिभुज है। तो यहाँ पर लिख लीजिए कि यह एक समद्विबाहु समकोण त्रिभुज है, ठीक है। अब देखिए हमें इसमें सममित रेखाएं खींचनी है, तो देखिए इसमें सिर्फ एक ही सममित रेखा खींची जा सकती है क्योंकि एक समद्विबाहु त्रिभुज है, और समद्विबाहु त्रिभुज में हमने देखा कि सिर्फ एक ही सममित रेखा खींची जा सकती है। अब देखिए इसमें हमें सममित रेखा खींचनी है, तो इसमें वो सममित रेखा कैसे खींची जाएगी, देखिए इस तरह से ठीक बीच में सममित रेखा खींची जाएगी, तभी इस आकृति के ये दो बराबर भाग होंगे, क्योंकि सममित रेखा क्या करती है, किसी आकृति को दो बराबर भागों में बांटती है ना, तो यहाँ ठीक बीच में जो हम इस तरह से सममित रेखा खींचेंगे। तो देखिए इस भुजा का बीच का बिंदु ले लेंगे। तो देखिए सबसे पहले कि इस भुजा ने कितनी यूनिट्स ले रखी हैं, तो देखिए यहाँ से यहाँ तक ये एक यूनिट, ठीक है, फिर यहाँ से यहाँ तक ये दो यूनिट, फिर तीन यूनिट, चार यूनिट, पाँच यूनिट, छः यूनिट, छः यूनिट ले रखी है। छः का आधा कितना हुआ, तीन यूनिट। तो तीन यूनिट पे जो है हम इस भुजा का बीच का बिंदु ले लेंगे। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक ये एक यूनिट, फिर दो यूनिट और ये तीन यूनिट। तो यहाँ पर ये इस भुजा का बीच का बिंदु है। अब इस बीच के बिंदु को इस बिंदु से मिलाती हुई जो है हम एक सममित रेखा खींच देंगे ठीक बीच में। तो देखिए हमने ये एक सममित रेखा खींच दी। ये रेखा इस आकृति को इन दो बराबर भागों में बांट रही है। अगर इस भाग को मैं इस तरह से उठाकर इस दूसरे भाग के ऊपर रखूंगी तो ये दोनों भाग जो है एक दूसरे को पूरी पूरी तरह से ढक लेंगे, ठीक है। अब डी पार्ट देखिए। अब डी पार्ट में देखिए ये त्रिभुज बनी है, इसे भी मैंने यहाँ वर्गांकित पेपर पर बना लिया जैसे कि ए पार्ट में बनी हुई त्रिभुज को बनाया था, ठीक है। अब सबसे पहले पहचानना है कि त्रिभुज कौन सी है, तो कैसे पहचानेंगे, इस त्रिभुज की इन तीनों भुजाओं को मापेंगे। सबसे पहले इस भुजा को मापेंगे और देखेंगे कि क्या ये भुजा इन दो भुजाओं के बराबर आ रही है। तो सबसे पहले देखिए इस त्रिभुज की भुजा को माप लेंगे, ये वाली भुजा हम माप रहे हैं, तो देखिए ये भुजा इतनी है, ठीक है। अब इस भुजा को मापेंगे, तो देखिए बराबर नहीं आ रही है, ठीक है। अब इस भुजा को माप लीजिए, देखिए तो ये भी बराबर नहीं आ रही है, तो यानी ये भुजा इन दो भुजाओं के बराबर नहीं है। अब इन दो भुजाओं को मापेंगे कि क्या ये दो भुजाएँ बराबर, तो सबसे पहले इस भुजा को माप लीजिए। तो देखिए इस भुजा को मापने के लिए मैंने इस भुजा की जितनी प्रकार खोल ली, तो देखिए ये भुजा इतनी है। अब ये दूसरी वाली भुजा देखिए, तो देखिए बराबर नहीं आ रही है, तो ये दो भुजाएँ भी बराबर नहीं है। तो यहाँ पर देखिए इस त्रिभुज की ये तीनों ही भुजाएँ बराबर नहीं आ रही है। तो जिस त्रिभुज की तीनों भुजाएँ बराबर ना हो वो एक विषमबाहु त्रिभुज होती है। तो ये एक विषमबाहु त्रिभुज है। तो देखिए यहाँ पर लिख लीजिए यह एक विषमबाहु त्रिभुज है। अब देखिए इसमें हमें सममित रेखा खींचनी है। तो देखिए यहाँ इस आकृति में सममित रेखा नहीं खींची जा सकती क्योंकि ये एक विषमबाहु त्रिभुज है और इसकी ये तीनों भुजाएं बराबर नहीं है। देखिए अगर मैं ऐसे एक सममित रेखा खींचूंगी तब इस आकृति के देखिए ये दो भाग होंगे और ये दोनों भाग बराबर नहीं होंगे क्योंकि इसकी ये भुजा और ये भुजा बराबर ही नहीं है, तो ये दोनों भाग भी बराबर नहीं होंगे। अगर मैं ऐसे में सममित रेखा खींचूंगी तब देखिए इस आकृति के ये दो भाग होंगे और तब ये दोनों भाग भी बराबर नहीं है क्योंकि ये भुजा और ये भुजा बराबर नहीं है। तो यानी इस त्रिभुज में हम सममित रेखा नहीं खींच सकते, ठीक है। तो आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर टू सोल्व करा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Thank you.